Hello guys, welcome back to my channel. तो लास्ट वीडियो में जैसे हमने जो हमारी exercise 8.1 थी उसके हमने आठ क्वेश्चन तक हमने सॉल्व कर लिए हैं, ठीक है। तो आज हम उसको फर्दर कंटिन्यू करते हैं। तो इसमें अब दो क्वेश्चन और रहते हैं, नाइन और टेन। तो हम पहले टेन वाला क्वेश्चन कर लेते हैं, नाइन वाले को हम बाद में करेंगे। तो जो टेन क्वेश्चन है, टेंथ क्वेश्चन में ये बोलता है कि हमें एक त्रिभुज दिया है पी क्यू आर, ठीक है। तो हम पहले पी क्यू आर बना लेते हैं, जिसमें ये बोलता है कि जो हमारा क्यू है वो 90 डिग्री है, ठीक है। तो ये इस तरह से बनेगा पी क्यू आर, ये 90 डिग्री आ गया, ठीक है। और ये बोलता है कि जो हमारा पी आर जमा क्यू आर है वो है 25, ठीक है, कि इन दोनों का जो टोटल है वो 25 के इक्वल है। और जो पी क्यू दिया है वो पाँच सेंटीमीटर है, पी क्यू पाँच दिया है, बाकी सब हमें फाइंड आउट करना है, ठीक है। इसके साथ ही हमें निकालना है इसमें साइन पी, कॉस पी और टेंजेंट पी। तो जो जो हमें दिया है हम उसका यूज़ करके फाइंड आउट करेंगे। सबसे पहले हम P R plus Q R इसकी वैल्यू निकालेंगे, ठीक है। उसके बाद हम हमारा साइन पी, कॉस पी और टेंजेंट पी को निकालेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि हमें क्या क्या दिया है, ठीक है। हमें सिर्फ पी क्यू दिया है, आधार दिया है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, पी आर और क्यू आर की वैल्यू निकालने के लिए हम ये जो हमारी ट्रायंगल है इसमें हम पाइथागोरस प्रमेय लगा देंगे, ठीक है। पाइथागोरस पाइथागोरस प्रमेय, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में वो इस तरह से लगेगी कि पी आर का स्क्वायर मतलब कर्ण का स्क्वायर, पी क्यू हमारा आधार है इसमें और क्यू आर हमारा परपेंडिकुलर है, शीर्ष लंब है। तो जो पी आर है, ठीक है, पी आर की वैल्यू हम क्यू आर के फॉर्म में निकाल सकते हैं, ठीक है, या हम क्यू आर की वैल्यू पी आर की फॉर्म में निकाल सकते हैं। मतलब हमने इसका यूज़ करना है जो इक्वेशन हमें दी गई है। तो हम लोग क्यू आर की वैल्यू निकालेंगे या पी आर की, ठीक है। हम पी आर की वैल्यू क्यू आर की फॉर्म में निकालेंगे, ठीक है। तो हम इस तरह से करेंगे कि P R is equal to जो हमारा क्यू आर है वो इस तरफ चला जाएगा, ये माइनस का हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारे पास इस तरह से आ जाएगा। ये हमारे पास आई पी आर की वैल्यू। इस वैल्यू को हम यहाँ पे पुट करें, ये आ जाएगी पच्चीस माइनस क्यू आर स्क्वायर।
ठीक है। और पी क्यू हमारे पास दिया है पाँच, तो पाँच का स्क्वायर और क्यू आर हमें निकालना है, ठीक है। तो यहाँ तक आपको समझ आ गया। हमने सिर्फ पाइथागोरस प्रमेय उसको यूज़ किया है। हमने जो ए सी है, ए सी की जगह हमने पी आर लिखा है क्योंकि जो त्रिभुज है वो पी क्यू आर है, ठीक है। कि कर्ण का स्क्वायर इज इक्वल टू आधार का स्क्वायर जमा शीर्षलंब का स्क्वायर, ठीक है। उसके बाद हमने क्या किया, जो ये कंडीशन हमें दी थी, हमने यहाँ से पी आर की वैल्यू क्यू आर की फॉर्म में निकाली है, ठीक है। तो हम क्यू आर को दूसरी तरफ ले गए और इस तरह से हमारे पास जो वैल्यू बनी उसको हमने पी आर की जगह पुट किया और उसका स्क्वायर करेंगे, ठीक है, और इसको सॉल्व करते हैं। अब बाकी को मिटाते हैं, ठीक है। तो हमें यहाँ पे दिया था, ठीक है। अब पच्चीस माइनस क्यू आर, इसका स्क्वायर करना मतलब ए माइनस बी का स्क्वायर, तो इस तरह से आएगा पच्चीस का स्क्वायर हो जाएगा छः सौ पच्चीस जमा क्यू आर का स्क्वायर है क्यू आर का स्क्वायर, उसके बाद माइनस पचास क्यू आर मतलब दो ए बी, ठीक है, दो गुना पच्चीस गुना क्यू आर, दो गुना पच्चीस पचास और क्यू आर साथ में, ठीक है, ये क्यू आर। तो ये हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड वाला जो हमने सॉल्व किया वो आ गया। अब इक्वल टू लगा के तो यहाँ पर पाँच का स्क्वायर हो गया पच्चीस, क्यू आर का स्क्वायर क्यू आर ही रहा, ठीक है। अब क्यू आर स्क्वायर यहाँ भी है, क्यू आर स्क्वायर यहाँ भी है। जब ये, ये टर्म वहाँ जाएगी ये माइनस बन जाएगी, दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद अब हम क्या करेंगे कि इस वाली टर्म को उस तरफ ले जाएंगे और इस वाली टर्म को इस तरफ ले आएंगे, ठीक है। तो ये इस तरह से आएगा छः सौ पच्चीस माइनस पच्चीस इक्वल टू, ठीक है, ये पचास क्यू आर। जब ये वाली टर्म दूसरी तरफ गई तो ये प्लस की बन गई, ठीक है, और ये टर्म प्लस की थी दूसरी तरफ गई माइनस की हो गई, ठीक है। अब इसमें से इसको लेस कर देंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा छः सौ या पचास क्यू आर। अब एक जीरो से हमने एक जीरो काट दी, ठीक है, बारह पंजे साठ होते हैं, तो क्यू आर की वैल्यू हमारे पास आई बारह, तो क्यू आर की वैल्यू हमारे पास आ गई बारह सेंटीमीटर। अब हमें निकालनी पी आर। पी आर निकालने के लिए हम इसमें पाइथागोरस भी लगा सकते हैं, ठीक है। नहीं तो हम इसको डायरेक्ट भी कर सकते हैं, क्योंकि क्वेश्चन में हमें ये बोलता है कि जो हमारा पी आर है plus Q R is equal to पच्चीस है, ठीक है। तो हमें क्यू आर दिया है, हमें पी आर निकालना है, तो P R is equal to पच्चीस माइनस क्यू आर, ठीक है। तो पच्चीस माइनस हो गया बारह, पच्चीस में से बारह गया तेरह, तो जो पी आर है वो हमारे पास आ गया तेरह सेंटीमीटर, ठीक है। अगर हम इसमें पाइथागोरस जो हमारी थ्योरम है उसको यूज़ करते हैं तो भी हमारे पास तेरह ही आंसर आएगा। उसमें इस तरह से आएगा कि पी आर का स्क्वायर इज इक्वल टू पाँच का स्क्वायर पच्चीस जमा बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस और पच्चीस वन सिक्सटी नाइन होगा, ठीक है। तो ये इस तरह से आएगा, जिसका जो स्क्वायर रूट है वो तेरह आता है, ठीक है। तो हमारे पास पी आर भी आ गया, क्यू आर भी आ गया और पी के ओ में दिया हुआ था, तो तीनों साइड हमारे पास आ चुकी है। अब हम अपने जो क्वेश्चन में दिया गया वो निकालना है हमें। तीनों साइड्स हमारे पास आ चुकी है, ठीक है। सबसे पहले हमने निकालना है साइन पी, तो sine P is equal to B C upon A C, जैसे B C upon A C, तो ये क्यू आर हमारा बारह और ये तेरह, तो ये बारह बटे तेरह, ठीक है, बारह बटे तेरह साइन पी आ गया। अब निकालना है कॉस पी, कॉस हमारा होता है A B upon A C, ठीक है, A B upon A C हो गया पाँच बटे तेरह, ठीक है। अब हमारे पास टेंजेंट है, टेंजेंट पी, तो टेंजेंट को हम दो तरीकों से निकाल सकते हैं, या हम साइन बटे कॉस कर सकते हैं, ठीक है, या हम डायरेक्ट निकाल सकते हैं। टेंजेंट हमारा होता है B C upon A B, ठीक है, तो B C upon A B ये हमारे पास आ जाएगा बारह बटे पाँच। तो हमने साइन भी निकाल लिया, कॉस भी निकाल लिया, ठीक है, और टेंजेंट भी निकाल लिया, ठीक है। तो इस वाले क्वेश्चन में इतना ही था। आपने ध्यान क्या रखना है कि जो भी हमें कंडीशन दी थी, ठीक है, हमें एक साइड तो दी हुई थी, आधार हमें दिया हुआ था, हमें सिर्फ पी आर और क्यू आर निकालना था। हमने डायरेक्ट इसमें पाइथागोरस जो थ्योरम है उसको यूज़ किया, ठीक है। जो हमारा पी आर था उसकी वैल्यू हमने क्यू आर की फॉर्म में निकाली, उसको पुट किया, उसका स्क्वायर किया, और जो कैंसिल आउट होता उसको हमने कैंसिल आउट किया, ठीक है। उसके बाद हमने लास्ट तक क्यू आर की वैल्यू निकाली, क्यू आर की वैल्यू आने के बाद हमने पी आर की वैल्यू निकाली, ठीक है। जब हमारे पास तीनों वैल्यू आ गई उसके बाद हमने पहले साइन पी निकाला, फिर हमने कॉस पी निकाला, उसके बाद हमने टेंजेंट पी निकाला। तो इस क्वेश्चन में आपने इस तरह से करना है। आई होप आपको ये वाला क्वेश्चन अच्छे से समझ आ गया होगा।
ठीक है, अब इसमें जो हमारा ऊपर वाला क्वेश्चन रहता है वो है हमारा नाइन्थ क्वेश्चन, ठीक है, उसको करते हैं। तो नाइन्थ क्वेश्चन में ये हमें बोलता है कि एक त्रिभुज है ए बी सी, जिसमें बी हमारा समकोण है, ए बी सी, बी समकोण है, और हमें दिया है टेंजेंट। टेंजेंट जो ए है वो है वन अपॉन अंडर रूट तीन, तो टेंजेंट हमारा होता है B C upon A B, ठीक है, बी सी हुआ वन और ए बी हुआ अंडर रूट तीन। तो तीसरी साइड निकालने के लिए हम इसमें पाइथागोरस जो थ्योरम है उसको यूज़ करेंगे, ठीक है। तो लिखने की जरूरत नहीं है कि पाइथागोरस, आप डायरेक्ट उसको यूज़ कर सकते हो, बट लिख सकते हैं आप लोग, क्योंकि मेंशन करना ज़रूरी होता है पाइथागोरस प्रमेय के प्रयोग से या पाइथागोरस प्रमेय के अनुसार, ठीक है। तो आपने इस तरह लिखना है, ए सी का square is equal to A B का स्क्वायर जमा बी सी का स्क्वायर। तो हमने ए सी निकालना है तो इसको हम अंडर रूट में ले जाएंगे। ए बी हमारा अंडर रूट तीन का स्क्वायर, ये ए का स्क्वायर, ठीक है। तो ये हमारे पास आ जाएगा तीन जमा एक, ठीक है, ये हो गया चार दो, अंडर रूट चार का स्क्वायर रूट होता है दो, ठीक है। तो ए सी की वैल्यू आ गई दो। तो हमारे पास तीनों वैल्यू आ चुकी है, ठीक है। हमने क्या किया, टेंजेंट हमें दिया हुआ था, टेंजेंट हमारा होता है B C upon A B, हमने उसकी वैल्यू लिख दी B C upon A B, ठीक है। फिर हमने इसमें पाइथागोरस जो प्रमेय उसको यूज़ किया ए सी की वैल्यू निकालने के लिए, ताकि हमारे पास जो कर्ण है उसकी वैल्यू आ जाए, ठीक है। तो अंडर रूट तीन का स्क्वायर वो तीन हुआ, प्लस एक का स्क्वायर एक, अंडर रूट चार का स्क्वायर रूट हो गया दो, ठीक है। तो तीनों वैल्यूज़ हमारे पास आ चुकी है। अब हमने जो निकालना है इसमें, हमने निकालना है पहले साइन ए और कॉस ए, ठीक है। तो साइन निकालेंगे B C upon A C, ठीक है। तो B C upon A C, तो ये one by two sine A आ गया। उसके बाद हमने कॉस ए निकालना है। कॉस ए, कॉस जो हमारा ए है वो हमारा A B upon A C, तो ये अंडर रूट तीन बटे दो। तो ये दो एंगल हमारे पास आ चुके हैं। अब हमने दो एंगल और निकालने हैं इसमें, वो है साइन सी और कॉस सी। तो जैसा मैंने आपको बताया था कि जब हम ए एंगल निकालते हैं तो हमारा यहाँ पे एंगल बनता है, ठीक है। जब हम सी एंगल निकालते हैं तो हमारा एंगल यहाँ बनता है, ठीक है। तो हम जो हमारी ट्रायंगल है उसको हम इस तरफ को शिफ्ट कर देंगे, ठीक है। तो ये ट्रायंगल हमारी इस तरह से हो जाएगी।
ये हमारा बी ऐसे ही रहा, ए ऊपर चला गया और सी यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पे एंगल बन रहा है, जो वैल्यूज थी वो वैसे ही रही, ठीक है, इसमें कोई चेंज नहीं आएगा वैल्यू में, ठीक है, सिर्फ जो उसकी पोजीशन है वो चेंज होगी। अब हमने निकालना जैसे साइन ऑफ सी, तो साइन की जो वैल्यू होती है हमने वैसे ही निकालनी है, B C upon A C करना है, ठीक है। तो हम ये करेंगे, इसमें बी सी अब ए बी बन गया है, ठीक है, तो ए बी कितना है, अंडर रूट तीन बटे दो, ठीक है। आप इसमें एक ट्रिक यूज़ कर सकते हो कि जो आपकी कॉस ए की वैल्यू होती है, ठीक है, वही वैल्यू साइन सी की आएगी, ठीक है, और जो हमारी साइन ए की वैल्यू है कॉस सी की वही वैल्यू आएगी, आप लोग अभी चेक कर सकते हो, ठीक है। अब हमने साइन सी निकाल लिया, अब हम कॉस सी निकालते हैं। कॉस सी, कॉस हमारा होता है A B upon A C, तो one by two, same value आई। जो साइन ए की वैल्यू है वो हमारी कॉस सी की वैल्यू है, और जो हमारी कॉस ए की वैल्यू है वो हमारे साइन सी की वैल्यू है, ठीक है। तो इस तरह से आपने निकालना है। जब भी आपको कॉस सी निकालने के लिए बोला जाए या साइन सी, तो आपने जो आपकी ट्रायंगल बनाई है त्रिभुज, उसको आपने इस तरह से शिफ्ट करना है, ठीक है। वैल्यू सेम रहेगी, सिर्फ जो नेम है आपके वो थोड़े चेंज हो जाएंगे, बाकी सारा एक जैसा ही रहेगा, ठीक है। तो हमारे पास चारों वैल्यू आ चुकी है। अब हम इन वैल्यूज़ को यूज़ करके जो हमारे पास कंडीशन दी है उनको सॉल्व करेंगे। तो इसको मिटा देता हूँ, ठीक है। तो पहली कंडीशन हमें ये बोलता है कि हमें निकालना है साइन ए कॉस सी जमा कॉस ए साइन सी। तो ये पहली कंडीशन दी है, इसमें हमने वैल्यूज पुट करनी है। साइन ए हमारा है वन बाय टू और कॉस सी भी हमारा one by two, cos A हमारा अंडर रूट तीन बाय दो है, ठीक है, और साइन सी हमारा अंडर रूट तीन बटे दो है। अब एक बटा दो गुणा एक बटा दो ये हुआ एक बटे चार, अंडर रूट तीन गुणा अंडर रूट तीन ये होगा तीन, ठीक है, ये हमारे पास आएगा दो गुणा दो चार, ठीक है। जो इसके डिनोमिनेटर है, जो इसके हर है वो सेम है, तो हम इसको डायरेक्ट ही ऐड कर देंगे, तो ये फोर बाय फोर बन जाएगा, ये कट जाएगा, हमारे पास वन आएगा, ठीक है। दोबारा से देखते हैं हमने क्या किया। हमारे पास साइन ए की वैल्यू दी है, कॉस ए की वैल्यू दी है, साइन सी की दी है, कॉस सी की वैल्यू दी है, ठीक है। ये वाली कंडीशन हमें दी है, फर्स्ट कंडीशन है जो क्वेश्चन में दी है, वो हमें निकालनी है कि sine A into cos C plus cos A जमा साइन सी कितना होता है। तो हमने इसकी साइन ए की वैल्यू डाली एक बटे दो, कॉस सी की वैल्यू डाली एक बटे दो, उनको गुना कर दिया, ये एक बटे चार बन गया। फिर जमा कॉस ए की वैल्यू अंडर रूट तीन बटे दो, साइन सी की वैल्यू अंडर रूट तीन बटे दो, उनको गुना किया, ये बनना तीन बटे चार, उसको भी लिख लिया। जब इनके जो हर है डिनोमिनेटर है वो सेम है तो हमने इसको डायरेक्ट ही ऐड कर दिया, तो ये फोर बाय फोर बन गया, ठीक है, फोर अपॉन फोर, तो ये हमारे पास वन आ गया, ठीक है। तो पहला पार्ट हमने इसका सॉल्व कर लिया है, तो इसका दूसरा पार्ट सॉल्व करते हैं। तो इसको इरेज कर देते हैं। तो दूसरा पार्ट हमें बोलता है कि हमें करना है cos A into cos C minus sine A sine C, ठीक है। कॉस ए, कॉस ए हमारा अंडर रूट तीन बटे दो, साइन सी हमारा है एक बटे दो माइनस साइन ए हमारा है एक बटे दो और साइन सी हमारा अंडर रूट तीन बटे दो, ठीक है। तो ये हमारा बन जाएगा अंडर रूट तीन बटे चार माइनस अंडर रूट तीन बटे चार, दोनों ये कैंसिल आउट हो जाएंगे, ये बन गया जीरो, ठीक है। तो जो वैल्यू हमारे पास दी थी हमने सिर्फ उसको पुट किया है, उनको मल्टीप्लाई किया है और उनको लेस किया है, ठीक है। तो ये हमने question number 9 किया है, जो पेज नंबर हमारे 200 पे है, जो हमारी एक्सरसाइज है 8.1 प्रश्नावली, ठीक है, trigonometry की। तो आज हमारी जो प्रश्नावली 8.1 है, exercise 8.1, वो हमने कंप्लीट कर ली है, ठीक है। तो उम्मीद है आपको ये वाली प्रश्नावली अच्छे से समझ आ गई होगी। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में कोई डाउट है तो आप इससे पहले वाले जो पार्ट है उनको देख सकते हो अच्छे से, और फिर भी आपको समझ ना आए तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हो कि आपको कौन सा क्वेश्चन समझ नहीं आ रहा है, ठीक है। तो आज फिर हम इतना ही करते हैं।